हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे JNU हॉस्टल फीस के बारे में कि एक हॉस्टल का पर ईयर का खर्चा कितना जाता है, ठीक है। तो देखो, जो हॉस्टल का फीस होता है वो डिपेंड करता है कौन सा आप हॉस्टल में रह रहे हैं, कौन से में नहीं, ठीक है। थोड़ा खर्चा ऊपर भी जा सकता है, थोड़ा नीचे भी जा सकता है। एवरेज अगर हम बात करें पर ईयर की तो वो खर्चा जाता है चौबीस हज़ार से पच्चीस हज़ार और इससे ज़्यादा नहीं जाता है, ठीक है। रेयर केस हो गया जहाँ पे छब्बीस हज़ार चला जाएगा, वरना इससे ज़्यादा नहीं जाता किसी भी हॉस्टल का। हॉस्टल में जो सबसे ज़्यादा अगर हॉस्टल फीस में ऐड होता है वो होता है मेस चार्ज, ठीक है। मेस चार्ज की बात करें तो मेस चार्ज जो होता है आपका दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में होता है, जो कि काफ़ी कम है। हर यूनिवर्सिटी में देखेंगे तो छः सात हज़ार आपका खाने पीने का बिल तीन चार चार पाँच तीन चार हज़ार के लगभग चला जाएगा, यहाँ दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में। और ये दो हज़ार से पच्चीस सौ ये सब इसमें ऐड हो होके आता है, ठीक है, पर ईयर में मेस <clears throat> hostel fees में, इसलिए विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दो हज़ार <clears throat> अब सोच रहे होंगे सर हमारे पास इतने पैसे, कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास अभी फ़िलहाल में जितने पैसे हैं आप एडमिशन ले लीजिए। JNU में मिलता है scholarship, ठीक है, जो scholarship मिलता है दो हज़ार रुपये पर मंथ, जिन्होंने हॉस्टल वहाँ पे लिया है उन्हें दो हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगा। और दो हज़ार रुपये को अगर हम बारह सौ गुणा करें तो बारह दूना चौबीस, यानी कि आपका पूरा हॉस्टल फीस जो है वो निकल गया एम सी एम से, यानी कि scholarship से, ठीक है, पूरा निकल जाएगा। कभी कभी तो कुछ स्टूडेंट को देना भी नहीं पड़ता है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान लीजिए, आपके लिए प्लस पॉइंट है। बढ़िया यूनिवर्सिटी में बढ़िया कल्चर में आप पढ़ रहे हैं तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। जिन्होंने हॉस्टल नहीं लिया उन्हें सिर्फ आठ सौ रुपये मिलते हैं, ठीक है। तो हॉस्टल फीस जो जाता है यही जाता है। देखो हॉस्टल फीस मेस फीस थोड़ा सा डिवाइड होता है, मेस फीस पे डिपेंड करता है हॉस्टल फीस। अब जो रूम में रहते हैं ना, वो रूम का किराया तो सौ रुपये से डेढ़ सौ के बीच में, एक सौ आठ, एक सौ अट्ठारह, एक सौ बीस रुपये या सौ से भी कम ये हो जाता है रूम का किराया, ठीक है। हॉस्टल फीस में जो सबसे ज़्यादा जुड़ता है वो मेस चार्ज होता है, ठीक है। इस चीज़ का विशेष आप ध्यान दीजिए, इससे ज़्यादा नहीं जुड़ने वाला, ठीक है। ये ऊपर जो फीस लिखा है ट्यूशन फीस है, आप जो पढ़ाई के लिए देते हैं ना वो देख लें, दो सौ उन्नीस कहीं पे दिया है कहीं नहीं, इससे ज़्यादा तो आपने दसवीं ग्यारहवीं आठवीं नौवीं में दिया होगा सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो ये चीज़ का विशेष ध्यान रखिए, आप लेकिन प्लस पॉइंट है। आशा करता हूँ कि आप सभी का एडमिशन हो जाए, ठीक है। <clears throat> और कुछ अगर इसमें कुछ दिक्कत आ रही है तो आप पूछ सकते हैं। हाँ, एक और बात की जो मैं बता रहा हूँ कि ये फ़ीस जो जमा करनी होती है ना, वो ऐसा नहीं है कि एक बार में ही जमा करनी होती है, ये इंस्टॉलमेंट में जमा करनी होती है। आप तीन महीने पे भी जमा कर सकते हैं, छः महीने पे जमा कर सकते हैं, एक साल में भी जमा कर सकते हैं, ठीक है। आपके लिए पूरा ऑप्शन होता है, इसीलिए आपसे सिक्योरिटी ली जाती है छः हज़ार की। जब आप एडमिशन लेने जाएंगे ना तो आपको सिक्योरिटी जमा करनी पड़ेगी, ठीक है। ये एम सी एम है जो scholarship मिलता है ऊपर, नीचे जो सिक्योरिटी है यही सबसे ज़्यादा फीस आपको देना पड़ता है, सिक्योरिटी चार्ज। मान लीजिए आप, क्योंकि यहाँ पे इंस्टॉलमेंट में फ़ीस भरी जाती है, तो मान लीजिए कोई बच्चा भाग गया तो नुकसान हो जाएगा ना, इसलिए सिक्योरिटी ली जाती है कि कोई बच्चा भागे ना, ठीक है। और नुकसान हो रहा है तो उसमें से हम काट लेंगे, सिक्योरिटी नहीं मिलेगी, ठीक है। हाँ, इसलिए होता है। तो सिक्योरिटी चार्ज जो आपको देना पड़ता है, वरना इंस्टॉलमेंट तो आप साल भर में देते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। scholarship आ जाएगा आप देते रहिएगा, scholarship आपका आता रहेगा, तीन तीन छः छः महीने पर आप जमा करते रहिएगा, ठीक है। तो यही आपके लिए बहुत प्लस पॉइंट है और बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है। आशा करता हूँ आप सभी का एडमिशन हो जाए, ठीक है। तो यार चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कुछ भी डाउट है, कुछ भी पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।